हेलो एवरीवन, हेलो प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल? A very good morning to all of you. आज हम लोग थर्मल फिजिक्स में एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है kinetic theory of gases. बहुत मज़ेदार चैप्टर है, बहुत मज़ा आने वाला है। क्लास को स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए। So you have this amazing offer going on in the plus subscription. तीन महीने का सब्सक्रिप्शन में बेटा एक महीने का सब्सक्रिप्शन आपको फ्री मिल रहा है। और विजेता बैच नया नया एकदम फ्रेश लॉन्च हुआ है जो कि आपके लिए चल रहा है फिलहाल। सिर्फ दो क्लासेस हुई हैं अभी तक फिजिक्स में। सो सत्रह से बीस तारीख तक इसमें ऑफर है, यानी कि टुडे, राइट, आज आखिरी डेट है ऑफर का। If you want you can take three month subscription and get one month extension which will be sufficient till NEET 2022 examination I guess. ठीक है, चलिए तो शुरू करते हैं इस चैप्टर को, kinetic theory of gases. पहले एक बार चेक कर लो मैं लाइव आया हूं कि नहीं। आज बहुत सारे बच्चों को ना नोटिफिकेशन नहीं जा पाया होगा शायद, क्योंकि यूट्यूब पहली बार में ही नोटिफिकेशन भेजता है, तो कल सेशन लगा था ये, है ना, बट आज जब दोबारा वही सेशन लाइव होने वाला है तो नहीं जाता। तो आप एक बार जल्दी से बता दो सभी को, या फिर बच्चे बाद में रिकॉर्डिंग देख लेंगे, कोई इशू नहीं है। कल सेशन क्यों नहीं हो पाया था? क्योंकि इंटरनेट वाज नॉट वर्किंग। ठीक है, होली के हुड़दंग में हमारे ऑप्टिकल फाइबर को ही काट दिया गया था कल, है ना, तो बहुत मुश्किल में एयरटेल वालों ने जुगाड़ किया था, बहुत कम स्पीड आ रही थी, बट यस शाम तक ठीक हो गया था, तो हमने स्पेशल क्लास ले ली थी। स्पेशल क्लास ब्रह्मास्त्र सीरीज चल रहा है बेटा, अगर आप ज्वाइन नहीं करते हो तो आप कुछ बहुत अमेजिंग मिस कर रहे हो। आप पूछ लो अपने फेलो स्टूडेंट्स से कितना मज़ा आ रहा है। ब्रह्मास्त्र सीरीज में हम लोग क्वेश्चंस करते हैं अच्छी स्टैंडर्ड बुक्स के, डीसी पांडे बुक्स के, और कल हमने ई एम वेव पूरा फिनिश कर दिया था। ठीक है, सो वो भी आपको ज्वाइन करना चाहिए। दोपहर में जनरली वन पी एम को होता है, ट्वेल्व थर्टी के आसपास। अच्छा, तो लाइव तो मैं आ चुका हूँ ना? हाँ, मैं लाइव तो आ चुका हूँ, ठीक है, बहुत बढ़िया। अच्छा, हैप्पी होली कह रहे हैं कुछ बच्चे, अभी भी अभी भी होली मना रहे हो भाई, हैं? चलो बढ़िया बढ़िया बढ़िया। आज क्या होगा स्पेशल क्लास में? आज हम लोग मोस्ट प्रोबेबली लॉजिक गेट जो बचा हुआ है ना वो ख़त्म करेंगे, ठीक है, यस। बट हाँ, क्लास चार बजे के आसपास होगी, मैं आपको लिंक वगैरह दे दूंगा, डोंट वरी। आइए बेटा, थर्मल फिजिक्स की जब बात चलती है थोड़ा सा आप आइडिया ले लो, है ना, कुछ लोगों को क्योंकि शायद पता ही ना हो कि ये थर्मल फिजिक्स का ही पार्ट है जो आज सर पढ़ा रहे हैं। कल एक बच्चे का मैसेज आ रहा था, सर थर्मल फिजिक्स कब होगा? केटीजी तो आप कल करा रहे हो, थर्मल फिजिक्स कब कराओगे? बेटा थर्मल फिजिक्स में दो चीज़ें मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ स्पेशल क्लास पे। पहला था थर्मल एक्सपांशन, ठीक है, ये हो चुका है अपना, आप स्पेशल क्लास में जाके देखेंगे अगर तो आपको मिल जाएगा। दूसरा था बेटा कैलोरीमेट्री। तो कैलोरीमेट्री तो मतलब क्या गजब तरीके से पढ़ा था हमने, है ना, बहुत मस्त तरीके से पढ़ा था।
और इसमें लेटेंट हीट, सेंसिबल हीट सब खत्म कर लिया है। तो ये दो चीज़ें अपनी हो गई हैं। तो अभी थर्मल फिजिक्स खत्म नहीं हुआ इन दो चीज़ों के बाद। अब जैसे आज हम लोग बेटा केटीजी शुरू कर रहे हैं, केटीजी यानी kinetic theory of gases, इसके बाद बचेगा अपना हीट ट्रांसफर। एच टी का मतलब क्या है? Heat transfer, conduction, convection and radiation. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाला भी है ना, रेडिएशन से सवाल आते हैं डायरेक्ट। और फिर इसी में न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग भी आता है। और फिर लास्ट में फाइनली थर्मोडायनेमिक्स, कार्नॉट अंकल, है ना, फर्स्ट लॉ, सेकेंड लॉ, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो अब एक बार ठान लिया है तो थर्मल फिजिक्स को ढंग से ख़त्म कर ही लेते हैं। इन दोनों से मिला के डीपीपी में सिर्फ पंद्रह क्वेश्चन थे, पंद्रह से बीस होंगे जो मैंने आपसे सॉल्व करवा लिए थे, आपको याद होगा, है ना। तो उसके बाद आज हम केटीजी करेंगे, इसकी डीपीपी आज आपको मिल जाएगी बेटा। कौन से लिंक पे वो भी सुन लो, लिंक ये है, लिंक ट्री, है ना, तो link T R dot double E, उसके आगे क्या लिखना है, स्लैश करके मेरा नाम, मेरा नाम नहीं लिखना, मतलब gaurav gupta लिखना है। पता चला बच्चा लिख रहा है एम ई आर ए मेरा, एन डबल ए एम नाम, है ना। चलो जस्ट किडिंग, डीपीपी डाउनलोड कर लेना, सॉल्व करने लग जाना। इस ट्यूसडे का टेस्ट है electromagnetic wave and motion in one dimension, उसकी डीपीपी अपलोडेड है, टारगेट आपको गिवन है, करिए मेहनत, ठीक है। इस पे सब कुछ है आजकल, टारगेट भी मिल रहा है इस पे, डीपीपी भी मिल रही है, टेस्ट सीरीज का लिंक भी यहीं पे है। जितनी आपकी परेशानियां हैं, जितने भी आप लिंक्स मुझसे चाहते हैं, सब इस लिंक पे मिल रहा है। जब तुम लोग सेलेक्ट हो जाओगे, जब तुम लोग डॉक्टर बन जाओगे, तो उसमें मैट्रीमोनी भी स्टार्ट कर देंगे, ठीक है ना, ताकि तुमको कहीं भटकना ही ना पड़े। सब सिर्फ एक लिंक है, उसी लिंक में सारा सॉल्यूशन मिल जाएगा। चलो बेटा, तो स्टार्ट करते हैं सेशन को। दिल बनाओगे थोड़ा, दिल भी बना दो यार, दिल विल प्यार व्यार, हाँ चलो आ जाओ। नोटिफिकेशन नहीं आया ना, हाँ बहुत सारे बच्चे लिख रहे हैं आज नहीं आएगा क्योंकि ये कल लगा था, आज हो रहा है, इसलिए नहीं आता कई बार। एनीवेज कोई बात नहीं, बाद में दिख ही जाएगा ना, बाद में देख लेंगे बच्चे, कोई इशू नहीं है। आ जाओ। kinetic theory of gases में हम लोग थोड़ा गैस के मॉलिक्यूल्स को स्टडी करते हैं, है ना। तो गैस के प्रेशर की बात की जाती है, पी फॉर प्रेशर, है ना बेटा। वॉल्यूम की बात की जाती है, वी फॉर वॉल्यूम. मास की बात की जाती है, डेंसिटी की बात की जाती है, है ना, नंबर ऑफ मोल्स की बात की जाती है। तो गैसेस का क्या बिहेवियर है ये देखा जाता है, ठीक है। पहली बात तो ये हो गई। अच्छा, दूसरी चीज, ये प्रेशर आखिर आता कैसे है? ये जो गैसेस होती हैं, मान लो किसी सिलेंडर के अंदर, किसी डब्बे के अंदर गैस रख दो आप, तो प्रेशर लगाती है ना बेटा, प्रेशर फट भी जाता है कई बार, है ना, ज़्यादा प्रेशर हो जाए तो। तो वो प्रेशर आखिर आता कैसे है? तो ऐसा बोला गया कि भाई अगर किसी कंटेनर में तुमने गैस को रखा हुआ है, तो ये जो गैस के मॉलिक्यूल्स हैं ना बच्चे, ये वाइब्रेट कर रहे होते हैं, डुक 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 टकरा रहे होते हैं एक दूसरे से।
एक दूसरे से तो टकरा ही रहे होते हैं, साथ ही साथ दीवार से भी टकरा रहे होते हैं, जो कंटेनर की वॉल है ना उससे भी टकराते हैं। अब सोचो जब वो कंटेनर की वॉल से टकराएगा, दीवार से टकराएगा, चूर चूर हो जाएगा, मतलब चूर चूर तो नहीं होगा वैसे, है ना, हम लोग रिजिड मान के चलते हैं, ऐसा नहीं है कि टकराया टूट गया वहीं पर गिर गया नीचे, ऐसा कुछ नहीं है। तो टकराने से ना मोमेंटम ट्रांसफर होता है, तो टकराने की वजह से प्रेशर आता है दीवारों पे। तो इधर भी कुछ प्रेशर, इधर भी कुछ प्रेशर, इधर भी कुछ प्रेशर, इधर भी कुछ प्रेशर। अब सोचो ना कोई चीज जाके बार बार ऐसे टकरा रही है तो उसका मोमेंटम चेंज हो रहा है। Change in momentum per unit time is force according to second law of motion, है ना, और फिर force upon area is pressure. तो क्यों आता है प्रेशर समझ गए? गैस मॉलिक्यूल के रैंडम मोशन होने की वजह से और दीवार के साथ, वॉल के साथ कोलिजन होने की वजह से प्रेशर आता है। कोलिजन होने से ऐसा क्या हो जाता है? चेंज इन मोमेंटम आ जाता है। Change in momentum upon time is force, force upon area is pressure. तो बोला गया कि they are doing random motion. ठीक है सर, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं और समझते हैं इसके बारे में, है ना। तो ऐसा माना जाता है, ऐसा बोला जाता है कि gas consists of large number of tiny particles known as molecules, है ना। These are colliding like anything, ऐसे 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 खूब टकरा रहे हैं, प्रेशर प्रेशर लगा रहे हैं। एक टॉपिक है, पहले ही मैं आपको आपके सामने रख रहा हूं वो topic, mean free path. Free path क्या होता है? मीन फ्री पाथ क्या होता है? मान लो एक मॉलिक्यूल घर से निकला, है ना, घर से निकलते ही कुछ दूर चलते ही रास्ते में था दूसरा मॉलिक्यूल। तो क्या हुआ, जब वो घर से निकला तो पहले आराम से चल रहा था, फ्री पाथ था, फ्री पाथ था, फ्री पाथ था, फिर एक मॉलिक्यूल से मिला और टकराया। तो दो कोलिजन के बीच का जो डिस्टेंस होता है ना, उसको मीन फ्री पाथ कहते हैं। अब मान लो इससे टकराया, अब टकरा के सोचा आज का तो हो गया, आज का तो मैं टकरा लिया, अब फिर आगे जाऊंगा बिना टकराए, बट थोड़ी दूर जैसे ही चलेगा फिर टकराएगा किसी ना किसी से, इतने सारे हैं ना, टकराना तो है ही। तो जब दो कोलिजन के बीच के डिस्टेंस को देखा गया तो उसको बोला गया मीन फ्री पाथ। अब ये सिर्फ एक मॉलिक्यूल के लिए नहीं निकाला गया है, मीन का मतलब क्या है, पूरे सैंपल के लिए निकाला गया है। अब कैसे निकाला गया है, क्यों निकाला गया है, इसका डेरिवेशन कहाँ से आता है, इमटेरियल है हमारे लिए। हमारे लिए क्या जरूरी है, ये फॉर्मूला याद रखना कि आखिर मीन फ्री पाथ किन चीजों पे डिपेंड करता है। डायरेक्ट क्वेश्चन आता है बेटा, मैं आपको एकदम नीट स्पेसिफिक कंटेंट दे रहा हूं, एकदम नीट स्पेसिफिक, है ना। वो बोर्ड्स में जो एकदम शुरू के डेफिनेशंस होते हैं उसकी कोई जरूरत नहीं तुमको, कंसेप्चुअली सब कुछ समझ जाओगे, नीट का क्वेश्चन तुमसे सॉल्व होगा, यही चाहिए होता है हमें, है ना। तो सीधा मैं मीन फ्री पाथ पे आ गया और इसका कोई वो सब जरूरत नहीं है, ठीक है, डेरिवेशन वगैरह की। हाँ, होता क्या है थोड़ा आइडिया रख लो, दो कोलिजन के बीच की दूरी को मीन फ्री पाथ कहते हैं, पूरे गैस सैंपल के लिए निकाला जाता है।
आर टी, आर क्या है बेटा, सबको पता है क्या? ये कांस्टेंट है, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट। इसकी वैल्यू होती है 8.314। अभी यूनिट वगैरह अपन देखेंगे, टेंशन मत लो, है ना। टी इज द टेम्परेचर, ठीक है, T is the temperature, temperature in kelvin. Okay बेटा, ये है टेम्परेचर इन केल्विन, ठीक है सर। अच्छा, बाकी सब चीजें क्या है, देखो 2 और पाई को तो आप बचपन से जानते हो, है ना, बिल्कुल जानते हैं सर। डी है diameter of the molecule, D क्या है बच्चे, diameter of the molecule. N A क्या है, एवोगैड्रोस नंबर, कहाँ पढ़ा है, केमिस्ट्री में पढ़ा होगा, 6.023 वाला, 10 के पावर माइनस 23 वाला, है ना, यस। और पी क्या है, प्रेशर। सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे जो बात है, जो मैं आपको बता दूं, जहां से सवाल पूछा जाता है, पूछा जाता है कि मीन फ्री पाथ का ना डायमीटर ऑफ मॉलिक्यूल के साथ क्या रिलेशन है। तो देखो ये रिलेशन है, ये रिश्ता ये कहलाता है, रिश्ता क्या कहलाता है, रिश्ता ये कहलाता है। बोलेंगे कि अच्छा अगर डायमीटर ऑफ मॉलिक्यूल को मैं डबल कर दूं तो मीन फ्री पाथ कितना हो जाएगा, तो सोच यहाँ पे डबल आ जाएगा ना, 2 का फैक्टर, उसका स्क्वायर है तो 2 का स्क्वायर 4 बन जाएगा, तो lambda will become 1/4। समझ रहे हैं आप, समझ रहे हैं, समझ रहे हैं, यस। ऐसे क्वेश्चंस आते हैं बेटा डायरेक्ट, तो दिल बना के बताओ अगर बात समझ में आ गई है। एक आध क्वेश्चन प्रीवियस ईयर से ढूंढ के निकाल के करा भी दूंगा, है ना। तो mean free path is inversely proportional to diameter का स्क्वायर, मॉलिक्यूल का डायमीटर है वो। हो जाएगा, कर लोगे, करा देंगे और सवाल करा देंगे, टेंशन मत लो, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं बेटा, सीधा आते हैं मुद्दे की बात पे। पहला इक्वेशन आइडियल गैस इक्वेशन, ठीक है, इस पे बात चलेगी, यहीं से क्वेश्चन आएगा मजेदार। तो इसको पढ़ते हैं। अपने पास सामने देखो यहाँ पे एकदम मस्त पीवाईक्यू की बुक रखी हुई है, लगाएंगे क्वेश्चन, पढ़ाई भी करेंगे, क्वेश्चन भी लगाएंगे। तैयार हो? चलो तो बेटा आ जाओ। बाकी तुम लोगों की होली वोली कैसी रही? होली वोली खेले या नहीं खेले बेटा? मैंने गुड़गांव की होली पहली बार देखी है वैसे, है ना। मैं पिछले साल बैंगलोर में था, तो बैंगलोर में देर वाज नो होली का माहौल, पता भी नहीं चलता था कि होली है भी, साउथ में इतना नहीं मनाते हैं। यहाँ लोगों ने ऐसी होली मनाई, ऐसी होली मनाई, मुझे किसी काम से थोड़ा बाहर जाना पड़ा था, तो मैंने देखा मेरे सामने जो गाड़ी चल रही थी उसमें से एक महिला ऐसे दरवाज़ा खोल के बाहर कूदना चाहती थी, और जो भाई साहब गाड़ी चला रहे थे उनकी गाड़ी कभी इधर जाती थी कभी उधर जाती थी। भोले बाबा के भक्त थे दोनों, है ना। खतरनाक होली मनाई जाती भाई यहाँ पे। हमारा बताओ ऑप्टिकल फाइबर तोड़ दिया, मतलब जो एक डिस्ट्रीब्यूटर छोटा सा डब्बा लगता है जिससे इंटरनेट आता है हमारे घरों में, वो तोड़ दिया भाई। अरे होली मनाओ बाबा, इतना हुड़दंग काहे करना है, समझ नहीं आता मेरे को। चलो खैर कोई बात नहीं, अपन पढ़ाई करते हैं, है ना।
आइडियल गैस इक्वेशन कहता है कि प्रेशर इनटू वॉल्यूम बराबर एन आर टी। एक बार जल्दी से समझ लो क्या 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 है, है ना। P is the pressure, pascal है ना, newton per metre square is the unit, it is pressure. V is the volume, है ना बेटा, तो इसकी यूनिट हो जाएगी SI unit newton per metre square. Volume की यूनिट है मीटर क्यूब, है ना। N is number of moles, की कितने नंबर ऑफ मोल्स हैं, ठीक है। आर का वैल्यू होता है 8.314, इसको बोलते हैं यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट, ठीक है, बहुत बढ़िया sir. And T is the temperature, SI unit will be kelvin, K for kelvin, है ना। केल्विन और डिग्री सेल्सियस कन्वर्ट करना सबको आता है क्या? मान लो तुमको बोलता हूं कि एक टेम्परेचर तुमको गिवन है बेटा टी बराबर 27 डिग्री सेल्सियस, बताओ उसको केल्विन में कितना लिखोगे अगर तुमसे सवाल पूछा जाए तो। सर सिंपल है, केल्विन में कन्वर्ट करने के लिए 273 ऐड कर देते हैं अपन, उसको कैपिटल टी लिखते हैं, ठीक है ना। तो 27 प्लस 273 अगर कर लिया तो ये यूनिट केल्विन में कन्वर्ट हो जाएगी। एकदम बेसिक से पढ़ा रहा हूँ, जहां जहां पे जिस जिस चीज़ की जरूरत है हम हर एक चीज़ के बारे में बात करेंगे ताकि कोई बच्चा फंस ना जाए, है ना, आराम से। तो बेटा याद रखना एसआई यूनिट टेम्परेचर का डिग्री सेल्सियस नहीं है, लेकिन एग्जामिनर आपको हर बार डिग्री सेल्सियस में ही वैल्यू देगा, आपको टेस्ट करने के लिए कि क्या आप उसको केल्विन में कन्वर्ट करना है, ये बात जानते हो कि नहीं जानते। तो जानना बहुत जरूरी है। 27 जोड़ दो उसमें आप, केल्विन में कन्वर्ट हो जाता है। तो कितना आ जाएगा ये 300 kelvin. This is our atmospheric temperature, लगभग इतना ही होता है, 27 डिग्री सेल्सियस या फिर 300 केल्विन। कई बार एटमॉस्फेरिक अगर बोल दें तो हम लोग यही वैल्यू ले लेते हैं, है ना। मैं लिख देता हूँ, ऐसा जरूरी नहीं है कि यही उठा के ले लेना है, ये वन रहेगा, बट कई बार अगर खाली लिखा हुआ है और खुद से लेना है तो 300 के आसपास ही लिया जाएगा। ठीक है सर, पीवी बराबर एनआरटी हो गया। ये आइडियल गैस का इक्वेशन है जो कि असल में दुनिया में एग्जिस्ट नहीं करता, सब रियल है, है ना। आइडियल कहाँ है, हाइपोथेटिकल चीज है, लेकिन हाँ इसको सॉल्व करना आसान होता है। इस फॉर्मूले को देखो कितना प्यारा सा फॉर्मूला है। यहीं पे अगर मैं तुमको रियल गैस इक्वेशन दिखाऊं अभी तो तुम्हारी हालत ही खराब हो जाएगी। P plus A by B square, ये वो लंबा चौड़ा बहुत है ना, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है रियल गैस इक्वेशन। तो हम लोग क्या पढ़ते हैं, आइडियल गैस इक्वेशन। हम लोग ऐसी चीजें पढ़ते हैं जो आसान हो पढ़ने में। हम लोग पूरा ऑसिलेशन नहीं पढ़ते कि एफ बराबर माइनस के एक्स स्क्वायर होगा तो क्या करेंगे, हम लोग पढ़ते हैं S H M, simple harmonic motion. वैसे ही यहाँ पे हम पढ़ेंगे आइडियल गैस इक्वेशन। अब बेटा इस पे थोड़ा सा और बात किया जाए, पीवी बराबर एनआरटी तो आप समझ गए है ना। एन को लिखने के दो तरीके बताता हूं, बचपन याद आ जाएगा तुमको एकदम से। देखो एन को लिखने का एक तरीका है, नंबर ऑफ मोल्स को लिखने का actual mass of the substance, जो गैस का मास है, divided by its molar mass या फिर मॉलिक्यूलर वेट। अरे जानते हो ये चीज कि नहीं जानते तुम लोग? केमिस्ट्री में तो पढ़ा ही होगा। Number of moles is what? Total mass, जो गिवन सैंपल का मास है अपॉन उसका मोलर मास। अब मान लो किसी, किसी सब्सटेंस का जो मोलर मास है वो अगर मैं कहता हूं कि 29 ग्राम है, ग्राम पर मोल, और मैं तुमको कहता हूं कि तुम्हारे पास जो सैंपल है वो 58 ग्राम का है, 58 ग्राम गैस तुमको दे दिया, उसका मोलर मास 29 है, तो कितने मोल्स है तुम्हारे पास? तो तुम्हारे पास 2 मोल्स हैं, एन बराबर 2 आ जाएगा, है ना। यस, जस्ट फॉर एग्जाम्पल, ताकि एकदम बेसिक से पढ़ाऊंगा मैं, है ना। पहला सेशन है वैसे भी ये केटीजी का, 2 सेशन तो आराम से लगेंगे। आज पूरा बेसिक है बेटा, बेसिक अच्छा होना चाहिए तभी मजा आता है पढ़ाई करने में, है ना, आप जानते हो इस बात को। तो actual mass upon molar mass. एक और तरीका बताऊं इसको लिखने का, एक और तरीका, टोटल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, जितने भी नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स हैं पूरे गैस के सैंपल में, डिवाइडेड बाय एन ए, यानी कि एवोगैड्रोस नंबर। ये भी तरीका है नंबर ऑफ मोल्स लिखने का। अगर ये दोनों तरीके तुमको नहीं आते हैं तो तुम क्या कर रहे हो भाई? 3 महीने बाद neet का एग्जाम है, केमिस्ट्री नहीं पढ़ा तुमने, है ये पढ़ा ही होगा, ऑब्वियसली पढ़ा होगा, मजाक कर रहा हूँ। मोल कंसेप्ट है ना, तो total mass upon molar mass, total number of nuclei या फिर molecules divided by Avogadro's number. तो एक काम करते हैं ना बेटा, दोनों को जरा रिप्लेस करके दो फॉर्मूले अपन बना लेते हैं। देखो है ना, इसको यहाँ पे रख दो एन के जगह पे, तो देखो क्या मिलेगा। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। तो सर पीवी बराबर एन के जगह पे M upon M W R T, सही है, एन हटाया है जो है वो लिख दिया। थोड़ा सा चेंज करो, एम डब्ल्यू को इस तरफ ले आओ, ठीक है बेटा, एम डब्ल्यू का आप इस तरफ ले आओ, चलेगा। और इस तरफ ले जाओ आप वॉल्यूम को, तो मास अपॉन वॉल्यूम चला गया ऐसे। तो फॉर्मूला क्या बन के आ रहा है जरा देखो तो बेटा, P इंटू मोलर मास, और ये क्या है पता है, मास अपॉन वॉल्यूम डेंसिटी। ये लो भाई, अब ये इक्वेशन काम आएगा, अभी क्वेश्चन कराऊंगा। कैसे आया समझ गए? फॉर्मूला एक रूप अनेक भाई, कुछ नहीं करना है, एन हटाना है, एम अपॉन एम डब्ल्यू लिखना है, N upon M upon M W लिखा, वॉल्यूम को नीचे लेके आया तो ये मास अपॉन वॉल्यूम बन गया डेंसिटी, और ये चला गया इस तरफ। दिल बनाओ फटाफट, कमान तेजी से करते हैं, आ जाओ। इधर भी थोड़ा सा हरकत कर लेते हैं, एन बराबर एन ए लिख देते हैं। तो देखो पी वी बराबर एन आर टी होता था, यहाँ पे capital N upon N A आ जाएगा, यहाँ पे आर टी आ जाएगा। बहुत बढ़िया सर, मजा आ रहा है, ओके। फिर मैंने क्या किया देखो, पी वी तो ऐसे ही छोड़ दिया, ठीक है, कैपिटल एन को मैं बाहर ले लिया बेटा, इसको मैं आर अपॉन एन ए लिख लेता हूं, इंटू टी लिख लेता हूं।
सही है, देख रहे हो, आर अपॉन एन ए लिख दिया, एन को बाहर लिख लिया। अब बताओ आर अपॉन एन ए क्या होता है? यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट अपॉन आपका एवोगैड्रोस नंबर, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट कहलाता है ये। नहीं पता तो आज सीख लीजिए, कोई बात नहीं है। बोल्ट्जमैन कांस्टेंट के बी या फिर ओनली के भी बोलते हैं इसको। तो कैपिटल एन मतलब कितने नंबर ऑफ टोटल मॉलिक्यूल्स हैं into Boltzmann constant multiplied by temperature. तो फॉर्मूला एक, लेकिन वहीं से इसके आगे रूप अनेक, तो दो दो रूप इसके बन गए बेटा। इसका स्क्रीनशॉट तो बनता है भाई, पहला सेशन है केटीजी का, इंस्टा पे वायरल नहीं करेंगे तो कैसे काम चलेगा। चलो फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, कम ऑन, यस है ना, ले लिया। चलो तो ये दो इक्वेशंस है भाई हमारे पास, है ना। अब तुम बोलोगे सर अगर एक क्वेश्चन हो जाता है इसमें तो मजा नहीं आ जाता क्या सर? तो मजा दे दो थोड़ा हमको भी, है ना। देखो भाई क्वेश्चन लिखो फटाफट, है ना। देखो लिख लिया ना इसको, स्क्रीनशॉट ले लो अगर जल्दी से लेना है तो ना। हाँ, ये डेंसिटी के टर्म्स में है। अभी केबी वगैरह का वैल्यू आएगा वो सब हम करेंगे, बट एक क्वेश्चन पहले कर लेते हैं, ठीक है बेटा। देखो आ जाओ, लिखो क्वेश्चन है neet 2020 का, बहुत रिसेंट, पिछले के पिछले साल, है ना, neet 2020। क्या बोला? A cylinder contains hydrogen gas at pressure 249 kilopascal. ठीक है, हाइड्रोजन गैस है आपके पास बेटा जिसका प्रेशर है 249 किलोपास्कल। किलो, किलो मतलब 10 की पावर 3 होता है। टेम्परेचर है बेटा 27 डिग्री सेल्सियस, 27 डिग्री सेल्सियस। तो बताओ इसका डेंसिटी कितना होगा? फाइंड डेंसिटी। Are आपको गिवन है 8.3, इसकी यूनिट होती है जूल मोल पर केल्विन, है ना, जूल पर मोल पर केल्विन, ये आर है। आपको क्या निकालना है? डेंसिटी। चलो फटाफट एवरीवन। तो ऑप्शन ए गिवन है आपको 0.2 केजी पर मीटर क्यूब, ठीक है। ऑप्शन बी आपको गिवन है बेटा 0.1 केजी पर मीटर क्यूब। ऑप्शन सी आपको गिवन है देखिए 0.02, सेम यूनिट है KG per metre cube. And option D है 0.5 KG per metre cube. Come on, अगर आप neet 2020 देते तो क्या ये क्वेश्चन आप कर पाते? कम ऑन बेटा, कम ऑन एवरीवन, है ना। अरे मेरा चैट नहीं चल रहा क्या? एक सेकेंड, तुम्हारे चैट नहीं दिख रहे मुझको? अब दिख रहा है। सी आ रहा है क्या? ओहो ओहो, आहा आहा, भाई फुल कंफ्यूजन है यार तुम लोगों को, हैं। पहला ऑप्शन है 0.2, दूसरा ऑप्शन है 0.1, तीसरा ऑप्शन है 0.02 एंड लास्ट ऑप्शन है 0.5। हम्म, <laughs> गड़बड़ घोटाला है भाई सब यहाँ पे, हैं। देखो भैया हम आपको सॉल्व करके दिखाते हैं। करेक्ट आंसर है इसका ए 0.2, जो कि मैं देख पा रहा हूँ। Yes, this is the correct answer. क्या से क्या हो गया, पहला ही क्वेश्चन था, हैं, इसी में कांड कर दिया तुम लोगों ने। देखो भाई सिंपल सी बात है, क्या निकालना है मेरे को? डेंसिटी। डेंसिटी क्या इससे आ जाएगा क्या? इससे नहीं सर। इससे आ जाएगा क्या? बिल्कुल नहीं सर। किससे आएगा फिर? इससे आएगा sir. P into M W rho R T, है ना। तो देखो भाई P mass rho R T, तो हाइड्रोजन H2 कितना होता है मोलर मास? 2 ग्राम, है ना, 2 ग्राम होता है बेटा। यस, तो डेंसिटी बराबर P into M divided by R into T करोगे आप, ठीक है सर। प्रेशर कितना है देखो 249 दिया है क्या? हाँ 249, लेकिन वो किलो पास्कल में है। किलो को पास्कल में कैसे कन्वर्ट करोगे? 10 की पावर 3 करके। अच्छा सर, ओके सर, तो 249 10 की पावर 3, ठीक है। मोलर मास 2 ग्राम, तो 2 ग्राम पर मोल होता है हाइड्रोजन का, 2 ग्राम पर मोल होता है मोलर मास हाइड्रोजन का, लेकिन ग्राम को केजी में करना पड़ेगा कन्वर्ट। तो 2 ग्राम को आप 2 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री लिखेंगे तो ससुरा केजी में कन्वर्ट हो जाएगा, सही है ना, केजी में कन्वर्ट हो गया। ओके सर, बहुत बढ़िया। नीचे देखो आर है जो कि 8.3 गिवन है बच्चे, और जो टी है उसको 27 लेने की गलती भी मत करना, क्योंकि 27 डिग्री सेल्सियस है, 27 डिग्री सेल्सियस है, 300 केल्विन बन जाएगा ये। यस, तो नीचे आप क्या लिखेंगे यहाँ पे? 300 केल्विन लिखेंगे आप। अब देखो ये 10 की पावर 3, 10 की पावर 3 तो कैंसिल हो ही रहा है, है ना। ये कुछ 250 इंटू दो होता तो 500 हो जाता, तो 500 में 2 कम आएगा क्योंकि 249 है ना, तो ऊपर आएगा कुछ 498, नीचे आ जाएगा 8.3 इंटू थ्री हंड्रेड। सॉल्व कर लो, 0.2 आना चाहिए आंसर। आ रहा है, समझ आया? अब एकदम सच सच बता दो ऑनेस्टली, क्या ब्लंडर कर रहे थे तुम लोग? कैलकुलेशन मिस्टेक क्या कर रहे थे? या फिर टी को कन्वर्ट नहीं किया, या फिर प्रेशर को कन्वर्ट नहीं किया, या फिर मोलर मास गलत ले लिया, कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन हमें हर चीज से बचने की जरूरत है। मैं ये समझाना चाह रहा हूं तुमको, है ना। यस, एक और करेंगे, है ना, एक और करेंगे क्या बेटा? चलो इसको लिख लो चाहो तो। अच्छा 2 के जगह 1 ले लिया, एच टू है ना, एच टू, टू लेंगे ना अपन, 2 के जगह 1 ले लिया। अच्छा जी समझा।
चलिए आइए, है ना, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, <clears throat> आइए। तो ये क्वेश्चन तो आपका हो गया, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, ठीक है। आइए, अभी क्वेश्चन जितना ज्यादा करेंगे उतना सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं। थ्योरी पढ़ते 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 पढ़ते, है ना, जड़मती होत सुजान, है ना, लेकिन ऐसा neet पर नहीं पड़त निशान, समझ रहे हो। थ्योरी पढ़ के neet में निशान नहीं बना पाओगे आप। आपने 2021 का पेपर देखा है, प्रैक्टिस करके ही बना सकते हो neet में अपना निशान, है ना। तो निशानी अगर छोड़नी है तो प्रैक्टिस करिए, इसीलिए हम थोड़ा सा थ्योरी पढ़ा के पूरा क्वेश्चन करा रहे हैं आपको। आइए, भले मेरे को 3 सेशन लग जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता। Two vessels separately contain two ideal gases A and B at same temperature. देखो यहाँ पे एक वेसल है, यहाँ पे एक वेसल है, ठीक है। इस पे कोई आइडियल गैस ए है, इस पे कोई आइडियल गैस बी है, दोनों का टेम्परेचर सेम है, इसका टेम्परेचर भी टी है, इसका भी टी है बेटा। Okay sir. Pressure of A being twice that of B, pressure of A is 2 times that of B, ठीक है, P, P pressure, pressure double है भाई। Under such conditions density of A is found to be 1.5 density of B. अच्छा, density of A is 1.5 times density of B. अच्छा, क्या कह रहा है, find ratio of molecular weight of A and B, molecular weight of A upon molecular weight of B निकालिए। 2015 neet 2015, option A 3/4, option B 2, option C बेटा 1/2, ऑप्शन डी प्यारे बच्चे 2/3। Come on everyone in the class. Tuesday test का टाइम 5 पीएम रहता है अपना, है ना, हाँ 5 बजे रहता है टेस्ट अपना, अपना टेस्ट 5 बजे रहता है भाई। चलो भाई देखा जाए कौन कौन सही करता है। मेघा राय का ऑप्शन आया है सी, विवेक कांत कह रहा है ए, शुभदीप is saying ए, विवेक कांत अच्छा बार बार कह रहा है ए, ठीक है हो गया विवेक कांत, रजिस्टर्ड योर आंसर। हाँ अनिकेत कह रहा है ए, जैद कह रहा है A, Aditya is saying A, Mehreen creation is saying A, Rajesh Kumar is saying D, Amit is saying A. चलो ठीक है, मैं ज़्यादा नहीं पढ़ सकता, बट तुम्हारा आंसर ज़्यादातर बच्चों का ए आ रहा है और इस बार तुम लोग सही हो। Good job, good job, good job, improvement है ना। पिछले बार का पोल अगर होता तो शायद 25-30% आते, इस बार मेरे को 80, 70, 80% लग रहे हैं। गुड जॉब बेटा, करें फिर सॉल्व, आ जाओ मैं भी सॉल्व करा देता हूँ फटाफट, है ना। तो A is the correct answer भाई, 3/4। देखते हैं कैसे आएगा। तो यहीं पे एक बॉक्स बना के इसको सॉल्व कर लिया जाए, कलर चेंज करके बस, है ना। यहाँ पे सॉल्यूशन लिख लेते हैं। देखो भाई, प्रेशर की बात चल रही है, डेंसिटी की बात चल रही है और पूछा है मोलर मास, मॉलिक्यूलर वेट, कौन सा फॉर्मूला? पीवी बराबर एनआरटी? नहीं sir, P into molar mass बराबर रो आर टी, यही तो लगाओगे, कॉमन सेंस है। अरे अपने पीछे लिख दिया क्या मैंने, ये तो कॉमन सेंस है ना बेटा। हाँ सर, जो बोला है वही तो लगाएंगे। अब मेरे को किसका रेशियो निकालना है? मेरे को निकालना है मॉलिक्यूलर वेट का रेशियो। तो देख मॉलिक्यूलर वेट का जो फॉर्मूला बनेगा वो क्या बनेगा? वो बनेगा rho R T divided by P. सही है बेटा, पी को उधर भेज दो आप, खत्म है ना। बहुत बढ़िया सर। अब इसको आप लिख लो मॉलिक्यूलर वेट ऑफ ए, तो ये बन जाएगा रो ए, ये बन जाएगा पी ए। जब आप सेम चीज लिखेंगे बी के लिए तो ये बन जाएगा बी का, ये बन जाएगा density of B R T upon pressure of B. Sir आप टेम्परेचर में क्यों नहीं लिख रहे हो ए और बी? आप टेम्परेचर में क्यों नहीं लिख रहे हो ए और टेम्परेचर में क्यों नहीं लिख रहे हो बी? क्योंकि दोनों का टेम्परेचर सेम है। देख लो देख लो देख लो। और आर तो यूनिवर्सल कांस्टेंट है, उसकी तो टेंशन ही नहीं है। अब मैं लूंगा यहाँ पे रेशियो, है ना, अब मैं लूंगा रेशियो, तो दिस डिवाइडेड बाय दिस. देख बेटा क्या क्या कैंसिल हो जाएगा जब तू इन दोनों को डिवाइड करेगा ना बच्चे, तो आर और टी तो वैसे भी कैंसिल, ये आर टी कैंसिल, ये आर टी कैंसिल, ऊपर बचेगा rho A upon P A, नीचे बचेगा rho B upon P B. तो रेशियो लेने से क्या आएगा मैं बताता हूं। ऊपर बचेगा rho A upon P A, नीचे था rho B upon P B, तो पी बी ऊपर चला जाएगा और रो बी नीचे बच जाएगा। This is molar mass of A upon molar mass of B. ये आंसर है आपका। अब देख लो, अब देख लो, देखो यहाँ पे रो ए आ गया, रो बी आ गया, क्या रेशियो है? रो ए ऊपर है, नीचे रो बी है, क्या रेशियो है? टू। तो यहाँ पे आप लिखेंगे टू। यहाँ पे आया P B upon P A. देख बेटा P A upon P B one point five है, तो P B upon P A क्या हो जाएगा? One upon one point five. अरे सिर्फ वैल्यू तो उठा के रखनी है ना बेटा। अच्छा एक सेकंड, मैंने रो ए रो बी उल्टा लिख दिया क्या? सॉरी, एक सेकंड मैं फिर से लिख देता हूँ, डोंट वरी। तो देखो rho A upon rho B आ रहा है multiplied by P B upon P A आ रहा है। अब तुम देख लो, मैंने उल्टा लिख दिया था शायद, है ना। तो rho A upon rho B करोगे तो 1.5 आएगा, समझ गए? Multiplied by P B upon P A करोगे, देखो पी ए अपॉन पी बी तो टू है, आप देख रहे हैं यहाँ से पी ए के नीचे पी बी को लाइए तो टू है, लेकिन मेरे को क्या चाहिए? पी बी अपॉन पी ए, उल्टा चाहिए, तो ये वन बाई टू। अब वन पॉइंट फाइव को थ्री बाई टू लिख सकते हैं, three by two into one by two, three by four हो जाएगा। A is the correct answer. कमाल करते हो, कह रहा है अनिकेत, हो जाता है कभी कभी कमाल। हमारा भी जन्म से, तुम तुमको क्या लगता है तुम ही बस सिली मिस्टेक कर सकते हो, हम नहीं कर सकते हैं? सब कोई भी कर सकता है भाई, हाँ हमसे भी हो जाता है। चलिए एनीवेज, ठीक है बेटा, आसान लगा ना आपको? तो बस एक फॉर्मूला बना लेना है, जो फॉर्मूला जिस जहां पे जो वैलिड है वो लगाना है, लगा के अपन रेशियो वेशियो ले लिए, फाइनली बस सही तरीके से चीज़ों को रख देना है ना। तो रो ए अपॉन रो बी की वैल्यू 1.5 हो जाएगी और मेरे को चाहिए P B upon P A जो कि हो जाएगा 1/2। दिल बनाओ फटाफट, दिल बनाओ फटाफट। स्पैमर आया, spammers get a life please. हमारी सुंदर सी क्लास को ख़राब करने आते हो बट नहीं कर पाओगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। क्वेश्चन करने में मजा आ रहा है ना बेटा? क्वेश्चन करो, जितना करना है उतना करो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है ना। खूब क्वेश्चन करो, खूब क्वेश्चन करो। चलो एक क्वेश्चन और आ जाओ, ठीक है। जितना ज़्यादा क्वेश्चन करेंगे बेटा उतना अपन सेफ रहेंगे। neet 2001, मतलब तब ए I P M T होता था, neet भी नहीं होता था, ठीक है। क्या पूछा गया आपसे? A gas at 27 degree Celsius, तो मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, ठीक है, शॉर्ट में 27 डिग्री सेल्सियस द टेम्परेचर, ठीक है सर। 30 एटमॉस्फेरिक प्रेशर, प्रेशर कितना है? 30 एटमॉस्फेरिक। अच्छा, 1 एटमॉस्फेरिक कितना होता है? 1 एटमॉस्फेरिक होता है बेटा पास्कल में अगर आप बोले 1.01 इंटू टेन की पावर 5 पास्कल, ये 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वैल्यू है। न्यूटन पर मीटर स्क्वायर कह लो, पास्कल कह लो, एक ही बात है। हमारे केस में कितना गिवन है? 30 atmospheric, okay. It is allowed to expand to the atmospheric pressure. Expand कराया इसको, ठीक है, एक्सपैंड कराया, ये P1 था तो फाइनल प्रेशर कितना हो गया? 1 एटमॉस्फेरिक। 30 एटमॉस्फेरिक से 1 एटमॉस्फेरिक। वॉल्यूम बिकम्स 10 टाइम्स, आहा, volume becomes 10 times initial volume. तो बताइए, बताइए फाइनल टेम्परेचर कितना हो जाएगा? फाइंड फाइनल टेम्परेचर। क्वेश्चन समझ में आया क्या बताओ तो बेटा जल्दी से। इनिशियल टेम्परेचर 27 डिग्री सेल्सियस, ठीक, हाँ sir. Initial pressure 30 atmospheric, expand करा दिया। एक्सपैंड करने से क्या होता है? प्रेशर कम हो जाता है, वॉल्यूम बढ़ जाता है, फैल जाती है गैस। फाइनल प्रेशर यहां पे आ गया, final volume 10 times initial volume हो गया। फाइनल टेम्परेचर आपको बताना है। ऑप्शंस आर वेरी इंटरेस्टिंग. पहला ऑप्शन है 100 डिग्री सेल्सियस, दूसरा ऑप्शन है 173 डिग्री सेल्सियस, तीसरा ऑप्शन है बेटा 273 डिग्री सेल्सियस एंड चौथा ऑप्शन है बच्चे माइनस 173 डिग्री सेल्सियस। लैग कर रहा है? नहीं, कोई लैग नहीं है, झूठ है। रिफ्रेश करो बेटा एक बार, बंद करके चालू करो, सब ठीक हो जाएगा। हाँ ए आंसर आया, बहुत बढ़िया। रूपाली का आंसर आया ए, बहुत बढ़िया। सवनव का आया डी, अच्छा जी। राहुल का आया ए, विवेककांत का आया ए, अमित का आया डी, मेहरीन का आया D, A D O D, है ना। ए और डी में सबसे ज्यादा वो लोग आंसर दे रहे हैं, कोई बात नहीं, अभी देखते हैं सही आंसर कौन सा होगा। थोड़ा और दे दो आंसर, है ना। चलो मतलब सही है, डी और ए में ही सबसे ज्यादा डाउट्स आ रहे हैं, है ना। बहुत बढ़िया, कोई बात नहीं। आइए अब मैं सॉल्व करवाता हूं, फिर देखते हैं, आइए तो बेटा यहाँ पे बॉक्स बनाते हैं, सॉल्व करते हैं, ठीक है। साइड में देखो, तुम्हें क्या लगता है क्या लगाना चाहिए यहाँ पे? डेंसिटी का कोई रोल नहीं है यहाँ पे, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स पे बात चल नहीं रही है, तो ना तो मैं नीचे वाला फॉर्मूला उधर वाला लगाऊंगा ना इधर वाला लगाऊंगा। देखो ना तो मुझे ये लगाने की जरूरत पड़ेगी, ना तो मुझे ये लगाने की जरूरत पड़ेगी। हमारा काम हो जाएगा इससे, पीवी बराबर एनआरटी से यहाँ पे काम हो जाएगा, क्योंकि डेंसिटी नहीं है ना, तो डेंसिटी वाला फॉर्मूला क्यों ही लाओगे बेकार में, है ना। तो अगर मैं इक्वेशन लिखूं पीवी बराबर एनआरटी, तो सर इससे कैसे होगा सर? देखो प्रेशर भी चेंज हो रहा है, वॉल्यूम भी चेंज हो रहा है, टेम्परेचर भी चेंज हो रहा है, लेकिन दो चीजें हैं जो नहीं बदलेंगी, पता है क्या क्या? नंबर ऑफ मोल्स नहीं बदल सकता, क्योंकि क्लोज सिस्टम है, ऐसा थोड़ी एक थोड़ी गैस निकल ली, नहीं, जो है उसी में प्रेशर बढ़ाना है, कम करना है, ये सब करना है, right. Number of mole same रहेगा। आर तो यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है 8.314, वो तो चेंज हो ही नहीं सकता। तो अगर मैं सारे कांस्टेंट को एक तरफ छोड़ दूं तो पीवी बाई टी बराबर एनआर लिखा जा सकता है, और N into R is just a constant, तो मैं एन इंटू are को हटा के बेटा यहाँ पे कांस्टेंट भी लिख सकता हूँ, कोई इशू नहीं है मुझे। लो ये निकल के आ गया अपना इक्वेशन, पी वी बाई टी बराबर कांस्टेंट। अच्छा इसका मतलब क्या हुआ पता है? इसका मतलब हुआ P one V one by T one, हाँ हाँ, बराबर P two V two by T two. Ninja technique सीख लो भाई, ये है, ये है एक्चुअली एक तरह से मास कंजर्वेशन, है ना। नंबर ऑफ मोल्स को आपने कांस्टेंट लिया, आर तो बचपन से कांस्टेंट है, इसको बोलते हैं mass conservation. Same mass will be there initially and finally, conservation of mass. अब तो कुछ नहीं है बेटा, वैल्यू रखते जाओ आप। अच्छा P1 को 30 लिख दूं तो काम चलेगा कि 30 एटमॉस्फेरिक है तो 30 इंटू 1 एटमॉस्फेरिक लिखना पड़ेगा। मैं आपको क्या कहता हूं ना, P1 भी एटमॉस्फेरिक में दिया है, P2 भी एटमॉस्फेरिक में दिया है, रहने दो दोनों को, एटमॉस्फेरिक में ही रहने दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो P1 को आप 30 रहने दो, है ना, और V1 को कितना लिख सकते हो आप, मतलब V2 बराबर 10 V1 है ना, चलो इसको फिलहाल V1 रहने दो, T1 कितना है? 27, लेकिन 27 मत लिख देना, 300 केल्विन। मैंने बोला था सॉल्व करते समय केल्विन होना चाहिए। बहुत बढ़िया सर। P2 देख बेटा, तूने वहां पे एटमॉस्फेरिक यूनिट ली है तो यहां पे भी ले लेना एटमॉस्फेरिक यूनिट, दोनों साइड कैंसिल नहीं हो जाएगा क्या? क्या दिक्कत है भाई? कोई दिक्कत नहीं है। या फिर तुमको अगर पास्कल में ही कन्वर्ट करना है तो यहां पे भी लिखो 30 into one point zero one into ten की पावर फाइव, फिर इधर भी लिखोगे one into one point zero one into ten की पावर फाइव, दोनों तरफ से कैंसिल ही तो होना है टेन की पावर फाइव वाला पार्ट, तो क्यों ही करना है, सेम यूनिट है, रहने दो। अच्छा, यहाँ पे V2 आना चाहिए था और V2 मेरे को गिवन है टेन टाइम्स we one, तो लिख लेता हूं ताकि दोनों साइड से V1 V1 cancel हो जाएगा। V2 बराबर टेन we one, हा हा, और T2 मुझे निकालना है, है ना बेटा? बहुत बढ़िया सर, मजा आ रहा है। ये जीरो गया, ये जीरो गया, ये V1 गया, ये V1 गया। देखो तो T2 कितना आ रहा है, तो T2 बराबर 300 डिवाइडेड बाय 3 यानी कि 100। अब जैसे ही 100 आया, जैसे ही 100 आया, तुम गए सीधा ऑप्शंस की तरफ। पहला ही ऑप्शन तुमने देखा, आंखों में थे आंसू और एग्जामिनर के लिए गाना गाने वाले लगे कि क्वेश्चन बनाने वाले क्या तेरे मन में समाया, कैसा घटिया ऑप्शन बनाया, और तुमने मार दिया ए में, और एग्जामिनर ले लेगा तुम्हारे मजे, क्योंकि जब तुम यहाँ पे केल्विन में रख के निकाल रहे हो तो आंसर भी तो केल्विन में आया होगा, जबकि यहाँ पे डिग्री सेल्सियस लिखा है, गलत है वो आंसर। आ, तो जितने लोग ए बोल रहे थे भावुक होके कि सर हंड्रेड आया सर, हंड्रेड आया सर, हंड्रेड आया सर, थोड़ा यूनिट का ध्यान रखा करो। अब कोई बच्चा बोलेगा सर आप कन्वर्ट ही क्यों कर रहे हो फिर, यहाँ पे डिग्री सेल्सियस था, यहाँ पे रख दो, आंसर भी डिग्री सेल्सियस में आ जाएगा। This is not how it works, okay? हाँ, if you want to make it work you will have to convert it to kelvin first. Kelvin में कन्वर्ट करके यहाँ से आंसर निकालोगे और फिर से इसको दोबारा डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट करके फिर आंसर लिखना पड़ेगा। <laughs> तो केल्विन में जाने के लिए 273 जोड़ते थे ना, अब केल्विन से डिग्री सेल्सियस में जाने के लिए 273 घटा दोगे, तो 100 माइनस 273 डिग्री सेल्सियस है इसका आंसर, यानी कि माइनस 173 डिग्री सेल्सियस। तो सारी मेहनत करके भी सारी मेहनत धरी की धरी रह सकती है अगर तुम ये नहीं करोगे लास्ट वाला पॉइंट। लास्ट वाला पॉइंट इज वेरी इंपॉर्टेंट, ये तो हर बच्चा कर लेगा। P one V one by T one, P two V two by T two, answer आ गया सर हंड्रेड, हंड्रेड में जाकर क्लिक कर दिया, गलत है ना। चलिए दिल बनाइए बेटा फटाफट, कमान, बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है ना, बिल्कुल यही चाहिए बस हमको। अरे मोशन कैसे खुल गया इसमें भाई, इसका पेज कब पलट गया भैया, पेज वही पलट गया भाई। तुम्हारे साथ हुआ था ना ये? चलो हो जाता है, गलतियां होती हैं, तभी तो आप यहाँ आए हैं सीखने के लिए, है ना, सही कह रहा हूँ ना? हम्म।
अब इस बार अगर तुमने गलती करी तो बहुत जोर से पिटोगे, ठीक है। इस बार सही करना है बेटा। फुल प्रैक्टिस बेस्ड क्लास रख रहा हूं मैं, क्योंकि अगर प्रैक्टिस बेस्ड क्लास रहेगी मजा आएगा पढ़ाई करने में, भले एक सेशन एक्स्ट्रा लग जाए केटीजी में। क्या करोगे जल्दी सिलेबस करके? सिलेबस को ढंग से करने में ज़्यादा मज़ा है ना कि जल्दी करने में ज़्यादा मज़ा है। अब मैं थ्योरी पढ़ाना चाहूँ तो एक सेशन में पूरा केटीजी पढ़ाया जा सकता है, लेकिन आज देखो मैंने खाली अभी तक आइडियल गैस इक्वेशन पढ़ाया है, उसी को बहुत स्ट्रांग बना रहा हूँ, क्योंकि तुमने देखा 2020 में भी सवाल है, 2015 में भी सवाल है, 2007 में भी सवाल है, मतलब बहुत क्वेश्चंस आते हैं इससे, ठीक है। एक और कर लो please. When volume of system is increased twice, volume becomes twice, ठीक है, टेम्परेचर बिकम्स हाफ, ऐसा बोला गया है। टेम्परेचर कितना हो रहा है बेटे? Half. Then pressure becomes how much, how many times? Pressure becomes how many times? अब यार ये आखिरी क्वेश्चन है, ठीक है, प्लीज आराम से खत्म कर देना इसको, है ना, लेट मत करना और गलती तो बिल्कुल मत करना। ए है टू टाइम्स हो जाएगा, बी है सर प्रेशर फोर टाइम्स हो जाएगा, सी है सर वन बाई टू टाइम्स हो जाएगा एंड डी है वन बाई फोर टाइम्स हो जाएगा। प्लीज टेक your time, कोई बहादुरी नहीं है जल्दी आंसर देने में, बहादुरी है सही आंसर देने में, है ना बेटा। तो एक्यूरेसी और स्पीड का थोड़ा सा, पता नहीं सैनिटाइजर क्यों लगा रहा हूँ मैं, अकेला हूँ यहाँ पे, आदत ऐसी खराब आदत हो गई ना, सैनिटाइजर दिखा और लगा लो बस। चलो इस बार और कम डेमोक्रेसी देखने को मिल रही है भाई मेरे ख्याल से, है ना। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, so happy to see that. बहुत सारे बच्चों ने डी आंसर दिया है एंड डी इज करेक्ट. सीख गए अब आप, अब आप सीख चुके हो, है ना। तो जैसे ही प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर सबके बीच का रिलेशन पूछा जाएगा, आपको पता है कौन सा इक्वेशन लगाना है, आप तो होशियार हो ही, है ना। कौन सा इक्वेशन लगाना है सर? सर ये वाला लगाना है, देखो P one V one by T one बराबर P two V two by T two. अब हर बार ये समझाने की जरूरत है क्या कि एन भी कांस्टेंट है, आर भी कांस्टेंट है, इसलिए ऐसा कर लिया मैंने? नहीं, एक बार कर लिया बहुत है, अब, अब तो डायरेक्ट उसको आप अप्लाई करते जाओ, है ना। तो वॉल्यूम हैज बिकम ट्वाइस, तो कहने का मतलब हुआ कि we to बराबर है two V one, temperature become half, यानी कि टी टू बराबर टी वन अपॉन टू। अब बस आप ये दो चीज़ों को यहाँ पे रख दोगे ना तो प्रेशर आ जाएगा आपका, फाइनल प्रेशर कितना आ जाएगा, वन बाई फोर टाइम्स। ठीक है, कर लेना, कोई बड़ी बात नहीं है, या करके बताऊं, चलो करके बता ही देता हूँ। तो P one V one by T one बराबर, देख बेटा पी टू को ऐसे ही छोड़ दे, We to कितना हो जाएगा, टू we one, देख रहे हो ये we to हो गया two V one. Upon T two था, टी टू कितना हो जाएगा, टी वन अपॉन टू, तो ये टू ऊपर चला गया। अब टी वन ने टी वन को मारा, वी वन ने वी वन को मारा, तो पी वन बराबर फोर पी टू, यानी कि P two by P one बराबर वन अपॉन फोर, तो ये वन अपॉन फोर टाइम्स हो रहा है। चेहरे पे स्माइल आ रही है तुम्हारे? मेरे तो बहुत आ रही है। हो गया, बहुत हो गया, हट, खत्म। हम्म, तो कहने का मतलब पीवी बराबर एनआरटी से अगर सवाल आ जाए तो भी हमारी क्लास के बच्चे फोड़ा फाड़ी मचा देंगे बिल्कुल ही। अगर डेंसिटी वाला आ जाए तो इसका भी दो क्वेश्चन करवा दिया हूँ, ठीक है। इसके बारे में थोड़ा सा ऐसे ही बता देता हूँ, इसका कोई डायरेक्ट क्वेश्चन आज तक देखा नहीं गया है, बट कोई बड़ी बात नहीं है, आ भी सकता है, क्या ही दिक्कत है, है ना। एन है, के बी है, टी है, अगर बोलेगा नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स की बात करेगा तो एन है, तो N is number of molecules, है ना, कितने मॉलिक्यूल्स हैं, इसको मोल्स मत समझ लेना नमूना, है ना, हाँ नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स है ये। इसकी वैल्यू बता देता हूँ मैं, ठीक है। देखो बेटा, R upon N A is K B, right. N A का वैल्यू सबको पता है क्या? Do you all know N A का वैल्यू बेटा? सिक्स पॉइंट टू टू या फिर सिक्स पॉइंट के बाद वाला आप छोड़ भी सकते हो, कोई इशू नहीं है मेरे को। सिक्स इंटू टेन की power twenty three N A होता है। लेकिन आप अगर उस फॉर्मूले में देखोगे तो क्या था, पीवी बराबर एन के बी इंटू टी था, और K B is actually R upon N A, है ना, आर अपॉन एन ए। अब देख बेटा, आर है eight point three, eight point three, N A है कुछ सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी थ्री, तो ये आपका के बी बनेगा। के बी की वैल्यू होती है one point three eight into ten की पावर माइनस ट्वेंटी थ्री। सोचो ना, ये ऊपर नहीं जाएगा ट्वेंटी और ट्वेंटी थ्री, ऊपर जाएगा तो माइनस बन जाएगा। और एट पॉइंट थ्री अपॉन सिक्स लगभग वन पॉइंट थ्री एट के आसपास आता है। तो आप लिख लीजिए जरा के बी की value one point three eight into ten की पावर माइनस ट्वेंटी थ्री, ठीक है। चलो लिख लो बेटा, फटाफट फटाफट लिख लो बेटा, क्या पता कभी काम आ जाए, क्या पता इससे क्वेश्चन आ जाए डायरेक्ट, है ना। Yes sir, done sir done. आगे बढ़ते हैं बेटा, क्लास खत्म नहीं हुई है, अगर आपको ऐसा लग रहा था तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है ना, थोड़ा सा वेट करिए और हाँ आ जाओ नेक्स्ट। जब ये मॉलिक्यूल्स कंटेनर के अंदर गुड़गुड़ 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 करते रहते होते हैं, है ना, टकरा रहे होते हैं इधर उधर, तो इसकी कुछ वेलोसिटी होगी, किसी ना किसी वेलोसिटी से ही ये लोग हरकतें कर रहे हैं बेटा।
एक्चुअली एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन टाइप की वेलोसिटी डिफाइन करी जाती है। फॉर्मूला बेस्ड टॉपिक है, डायरेक्ट फॉर्मूला होता है जो आपको याद करना है। तीन टाइप की वेलोसिटी, कितने टाइप की सर? तीन टाइप की सर, बहुत बढ़िया। पहली वेलोसिटी होती है बेटा आरएमएस वेलोसिटी। अच्छा, आरएमएस समझते हो? Root mean square. अब एक प्रॉपर डेरिवेशन है इसका जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है? फॉर्मूला। तो आरएमएस वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है under root three times R T upon molar mass. Speed of sound पढ़ेंगे आप वेव्स नामक चैप्टर में, तो स्पीड ऑफ साउंड का फॉर्मूला होगा under root gamma R T by M. Three के जगह कौन आ जाएगा? Gamma. Gamma is called ratio of two specific heats. Diatomic के लिए 1.4, पॉलीएटॉमिक के लिए 1.33, ऐसे, ठीक है, मोनोएटॉमिक के लिए 1.67 उसकी वैल्यू होती है। तो रिलेट करके पढ़ो थोड़ा सा, यहाँ जो पढ़ रहे हो, यहाँ पे जो पढ़ रहे हो, ये वेव्स में भी काम आने वाला है, सिमिलर चीज, ठीक है, इसलिए बता रहा हूँ। बाकी ये बात की बात है, करेंगे अपन इसको। स्पीड ऑफ साउंड का फॉर्मूला था वो न्यूटन अंकल ने जो दिया था, है ना, एक्चुअली लैपलास करेक्शन के बाद आता है। खैर, आरएमएस वेलोसिटी इतनी होगी। आरएमएस का मतलब क्या है भाई? रूट मीन स्क्वायर, है ना, root mean square, derivation not needed. Average velocity अगर आपको बोला जाए, एवरेज वेलोसिटी ऑफ मॉलिक्यूल्स, तो आता है एट बाई पाई का फैक्टर, थ्री के जगह पे eight by pi and R T by M W, ठीक है, यहाँ पे आपका एट बाई पाई आ गया, बाकी सब सेम है, आर टी बाई एम। एक और होता है मोस्ट प्रोबेबल वेलोसिटी, तीसरा MP Madhya Pradesh, most probable velocity, इसमें आता है टू का फैक्टर। ओहो, ये कहाँ आ गए हम लोग? टू का फैक्टर, टू का फैक्टर बोले तो यहाँ पे two R T by M W. अब तुम देखो आरएमएस तो तुम समझ गए, रूट मीन स्क्वायर है सर, कहीं कहीं निकाला भी है, जैसे ऑल्टरनेटिंग करंट में निकालते हो ना, root mean square current, RMS current. पहले आप क्या करते हो, स्क्वायर करते हो, फिर उसका मीन निकालते हो, फिर रूट लेते हो। तो एक बार थोड़ा सा आरएमएस का आपको थोड़ा सा फील देता हूं। मान लो मैं आपको, मान लो एक वैल्यू है फोर, एक वैल्यू है माइनस फोर, बोला गया इसका आरएमएस निकालो, इसकी आरएमएस वैल्यू निकालो। तो आरएमएस का तरीका देखो क्या होता है। आरएमएस में सबसे पहले आप स्क्वायर करते हैं, एस फॉर स्क्वायर, तो स्क्वायर करो, फोर का स्क्वायर कितना हो जाएगा सिक्सटीन, माइनस फोर का स्क्वायर भी कितना हो जाएगा बेटा sixteen, minus is gone, square कर दिया। स्क्वायर करने के बाद नेक्स्ट स्टेप है mean, M for mean. Mean मतलब कैसे निकालोगे इन दोनों का मीन, दो वैल्यूज हैं, उसका मीन निकालना है, एवरेज निकालना है, कैसे निकालोगे? तो आप एवरेज ऐसे निकालते हो, sixteen plus sixteen divided by two, sum of observations divided by number of observations, दो ऑब्जर्वेशन है ना, तो sixteen plus sixteen upon two, two observations, कितना आ गया सोलह और सोलह बत्तीस अपॉन दो, सोलह ही आ गया, मीन हो गया। अब लास्ट में आपको इसका रूट लेना होता है, जो भी आंसर आए उसका आप रूट ले लो। तो जब आप रूट लोगे आंसर का तो आंसर आ जाएगा फोर। तो इन दोनों वैल्यूज का जो आरएमएस वैल्यू है वो फोर ही है।
हालांकि अगर मैं बोलूं इन दोनों का एवरेज निकालो, एवरेज, तो एवरेज कैसे निकालोगे? Four plus four upon two, लेकिन उसमें से एक तो नेगेटिव है, तो four minus four upon two, zero आ जाएगा एवरेज। ऐसे आरएमएस निकाला जाता है। और एवरेज तो सिंपल है, दोनों को जोड़ो डिवाइडेड बाय टू कर दो, है ना। तो आरएमएस निकालने के लिए पहले स्क्वायर किया जाएगा, स्क्वायर के बाद जो आंसर आया उसका मीन निकाला जाएगा, मीन के बाद जो आंसर आया उसका रूट लिया जाएगा। तो भले ही इसका नाम रूट मीन स्क्वायर है, लेकिन पहले आप स्क्वायर करते हो, फिर आप मीन करते हो, फिर आप रूट निकालते हो। तो आप बोलोगे सर इसका नाम स्क्वायर मीन रूट क्यों नहीं है फिर? थोड़ा सुनने में रूट मीन स्क्वायर ज़्यादा अच्छा लगता है इसलिए, है ना, ये भी तो सोचना पड़ेगा ना। यस, डन है बेटा। चलो, तो आरएमएस पे बात हो गई। एवरेज तो आप जानते ही एवरेज क्या होता है, मोस्ट प्रोबेबल की मैं अभी आपको बात बताता हूँ। देखो होता क्या है, मान लो तुमने रैंडमली, रैंडमली, ठीक है, कंटेनर में से रैंडमली एक पार्टिकल निकाला ऐसे टुपुक से, और पूछा बता तेरी वेलोसिटी क्या है। तो बहुत सारे मॉलिक्यूल्स होते हैं, बहुत सारे मॉलिक्यूल्स होते हैं जिनकी एक पर्टिकुलर स्पीड रहेगी। फॉर एग्जांपल मैं ऐसा समझाता हूँ, देखो ठीक है, मान लो बेटा यहाँ पे ढेर सारे मॉलिक्यूल्स दिख रहे हैं, कुछ की वेलोसिटी वन है, कुछ की वेलोसिटी थ्री है, है ना, मीटर पर सेकंड मान लो, कुछ भी ले लो आप, बट बहुत सारों की वेलोसिटी फाइव है, इसकी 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 फाइव फाइव फाइव, कुछ की वन, किसी की थ्री, किसी की टू, है ना, ऐसे है। अगर मैं रैंडमली एक मॉलिक्यूल उठाता हूं तो सबसे ज्यादा प्रोबेबिलिटी किस वेलोसिटी के होने की रहेगी, किस वेलोसिटी के चांसेस सबसे ज्यादा हैं कि आप उठाओगे तो उसी वेलोसिटी का पार्टिकल आपको मिलेगा? फाइव, क्योंकि फाइव वाले बहुत ज्यादा हैं इसलिए। अब तुम सोच रहे हो सर इसीलिए मैथ्स छोड़ा था हमने। सर मैं आपको बताऊं सर मैथ्स में कैसे सवाल होते थे। मैथ्स वाले कहते थे एक, एक कंटेनर है, उसमें चार लाल गेंदे हैं और पांच काली गेंदे हैं। अगर एक रैंडमली बॉल को निकाला जाए तो उसकी काली होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है? सर हम इसमें क्या ही कर लेंगे, है ना, इससे हम क्या ही कर लेंगे मतलब। तो कुछ वैसा सा ही केस है ये, है ना, कि अगर आप एक रैंडमली उठाओगे तो ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है कि फाइव मीटर पर सेकंड वाला मॉलिक्यूल आपको मिलेगा। तो उसी को हम लोग मोस्ट प्रोबेबल स्पीड बोलते हैं, क्योंकि उसकी प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। अगर रैंडमली निकाला जाए तो उसके आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है, उसी को बोलते हैं मोस्ट प्रोबेबल। इसका एक ग्राफ भी बनता है, ठीक है, इसका एक कर्व बनता है, Maxwell distribution curve, Maxwell Boltzmann ने मिलकर बनाया था। देखो मैं कर्व के बारे में आपको बताता हूँ। तो ये कर्व कुछ ऐसा बनता है, देखो इधर होता है बेटा, इधर होता है कितने नंबर ऑफ न्यूक्लियाइज हैं, अभी समझाऊंगा वो आपको, और इधर होता है वेलोसिटी। तो ऐसा देखा गया कि ये ग्राफ कुछ कुछ ऐसा सा बनता है। कहने का मतलब क्या है ना, अगर मान लो आप ये वाली वेलोसिटी लेते हो, ये वेलोसिटी कोई भी रैंडम, तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स बहुत कम है, छोटे से मॉलिक्यूल्स है, बहुत कम है। एक वेलोसिटी ऐसी आती है ये वाली, इस पे देख रहे हो कितने सारे नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स हैं, बहुत सारे। यही है आपका वी मोस्ट प्रोबेबल। तो मोस्ट प्रोबेबल पे सबसे ज्यादा नंबर ऑफ है। तो हमारे केस में जो मैंने आपको डब्बा बना के दिखाया था, मोस्ट प्रोबेबल कितना था, 5 मीटर पर सेकंड, यस। तो this velocity is 5 metre per second. इसके करस्पॉन्डिंग बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं, बहुत सारे, देख रहे हो आप, मैक्सिमम। हाँ, 1 वाले के करस्पॉन्डिंग देखो, 1 मीटर पर सेकंड के करस्पॉन्डिंग बहुत कम है, छोटे से हैं। 3 के करस्पॉन्डिंग भी बहुत कम है, बट 5 के करस्पॉन्डिंग सबसे ज़्यादा है, है ना। तो समझ गए ना कंसेप्ट को, है ना। Yes, that is the concept बेटा, ठीक है। बाकी ग्राफ देख लो एक बार यहाँ से, है ना। ये है आपका फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स हो गए, ये हो गया आपका वेलोसिटी का ग्राफ, ठीक है, यस। तो ऐसी वेलोसिटी जिसके नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स सबसे ज़्यादा होते हैं उसको हम लोग मोस्ट प्रोबेबल वेलोसिटी बोलते हैं। अब एक क्वेश्चन आता है, इन तीनों को कंपेयर करो सेम टेम्परेचर पे सेम गैस के लिए, है ना। मान लो आप टेम्परेचर सेम ले लेते हो, मान लो आप गैस भी सेम ले लेते हो, तो आपको बताना है कौन सा ज़्यादा होगा कौन सा कम होगा। तो यहाँ पे एक शॉर्ट ट्रिक होती है राम, है ना, राम, आर ए एम, मतलब सबसे ज़्यादा राम, मतलब सबसे ज़्यादा आर, आर मतलब आर एम एस सबसे ज़्यादा होता है, देख लो आप 3 का फैक्टर है। उसके बाद ए, ए यानी कि एवरेज 8 बाई पाई का फैक्टर है, 2 पॉइंट समथिंग आता है, और सबसे कम होता है मोस्ट प्रोबेबल, ठीक है बेटा, सबसे कम होता है आपका most probable, so that is कुछ इतना वैल्यू है, ठीक है। तो आर ए एम, ठीक है, यस। तो आर सबसे ज़्यादा, ए कम और मोस्ट प्रोबेबल सबसे कम वैल्यू होती है। इसको कहीं पे आप लिख सकते हैं तो लिख लीजिए, है ना, yes. V R M S is greater than V average greater than V most probable. Graph में भी दिखाया होगा ये चीज़ आपको, है ना, देख लो ग्राफ में भी दिखाया है। आर एम एस सबसे ज़्यादा है, उससे थोड़ा सा कम एवरेज है, मोस्ट प्रोबेबल सबसे कम है। तो मोस्ट प्रोबेबल सबसे कम वेलोसिटी होती है, लेकिन उसके करस्पॉन्डिंग नंबर बहुत ज़्यादा होते हैं। It's like उसका एज बहुत कम है, लेकिन उसके पास मेजॉरिटी है, सरकार बना सकता है वो अपनी, समझ रहे हो ना।
इन भाई साहब की एज बहुत ज़्यादा है, चलो वेलोसिटी इनकी बहुत ज़्यादा हो चुकी है, बट इनके पास ज़्यादा सपोर्ट नहीं है, इनके पास लोग बहुत कम है, इनकी पार्टी को कोई वोट नहीं देता। ये भारतीय राजनीति के परिदृश्य से बिल्कुल उल्टी चीज़ है। यहाँ पे जिसका एज ज़्यादा है उसी के साथ ज़्यादा लोग हैं, और जिसकी एज कम है वो जानते हो आप, है ना, उनको नहीं मिल पा रहा ज़्यादा वोट वोट, है ना, उनकी पार्टी तो बंद होने वाली है अभी। बट यहाँ पे ऐसा है भाई, जिसका कम वेलोसिटी उसके सपोर्टर ज़्यादा है। खैर एनीवेज, अब मैं क्या करता हूँ ना, एक होमवर्क दे देता हूँ और इस सेशन को यहाँ पे अपन रोक देते हैं। आप ये होमवर्क करके आना, compare the RMS velocity of hydrogen, या ये क्वेश्चन कर लेते हैं, इसको करके छोड़ते हैं क्लास, ज़्यादा अच्छा रहेगा, है ना। Compare the RMS velocity of hydrogen molecules at 400 kelvin with RMS velocity of oxygen molecules at 900 kelvin. देख बेटा देख, वी आरएमएस का फॉर्मूला है under root three R T by M. अगर मैं यही चीज गिवन हाइड्रोजन मॉलिक्यूल के लिए लिखूं तो V R M S for hydrogen लिखता हूं तो देखो क्या मिलेगा मेरे को, अंडर रूट थ्री, ध्यान से सुनते जाना ना, अंडर रूट थ्री हो गया। आर की तो चलो एक वैल्यू होती है, मैं इसको आर ही लिख रहा हूं फिलहाल। टेम्परेचर कितना लिखोगे हाइड्रोजन के लिए, देखो हाइड्रोजन का 400 केल्विन है तो ये 400 केल्विन हो गया, डिवाइडेड बाई, बेटा एम सबसे ट्रिकी चीज होती है, यहीं पे बच्चा फंस जाता है और एग्जामिनर चाहता है तुम फंस जाओ। देखो हाइड्रोजन का मोलर मास कितना गिवन है, 2। अभी एक क्वेश्चन हमने किया था उसमें भी हमने 2 लिया था, लेकिन आपको एक बात बताऊं, यहां आप 2 नहीं लिख सकते। आप बोलोगे सर क्यों ऐसा? क्योंकि 2 जो है ना वो ग्राम पर मोल में होता है और ऐसा यूनिट केजी है। <laughs> तो आप इसको 2 इंटू टेन के पावर माइनस थ्री लिखेंगे, याद रखिएगा बेटा इस चीज को। हाँ, अगर रेशियो वाला सवाल है, मान लो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को कंपेयर करने बोल रहा है, रेशियो लेना है, तो मैं मानता हूँ टेन की पावर माइनस थ्री इसमें भी आएगा उसमें भी आएगा, कैंसिल हो जाएगा, लेकिन टेक्निकली सही तरीका क्या है, आप हमेशा मोलर मास को आदत डाल लीजिए कि आप केजी में लिखेंगे। ये गलती वेव्स में भी होती है, जब आप वेव्स में gamma R T by M लगाते हो स्पीड ऑफ साउंड निकालने के लिए किसी भी गैस के अंदर, आप यही कांड कर देते हो, एम के जगह पे जो ग्राम पर मोल वाली वैल्यू है जो सबको रटी रटाई होती है वो लिख देते हो। ऐसा नहीं करना है, ठीक है ना, केजी में कन्वर्ट करना है बेटा। चलो तो V R M S hydrogen का हो गया, ऑक्सीजन का बताओ कितना होगा। तो सर ऑक्सीजन का अंडर रूट थ्री तो थ्री ही रहेगा, आर तो आर ही रहेगा। टेम्परेचर कितना बेटा ऑक्सीजन का बोलो तो जल्दी से, कहाँ दिया है, ये रहा 900, तो यहाँ पे आ जाएगा 900 अपॉन इसका मोलर मास आपको देखो 32 गिवन है, बट ये सेम चीज 32 into ten power minus three करेंगे देखो यहाँ पे दोनों टेन की पावर माइनस थ्री कैंसिल हो जाएगा when you take the ratio, but फिर भी मैं कह रहा हूँ आदत डाल लीजिए कि ग्राम में लिखना ही नहीं है, कुछ भी हो जाए, वरना फिर वो एक बार अगर हैबिट बन गई ना ग्राम में लिखने की, फिर याद नहीं आएगा कि टेन के पावर माइनस थ्री भी करना था। तो अगर खाली इसका अलग से पूछ लिया जाए तो गलत कर दोगे, हम्म, इसीलिए बोल रहा हूँ, ठीक है। बाकी तो अब खाली रेशियो लेना है, है ना, तो रेशियो ले लो आप, हाइड्रोजन अपन ऑक्सीजन कर लो बेटा, ठीक है। चलो करके बता देता हूँ फटाफट, ये आखिरी क्वेश्चन है वैसे भी, इसको अच्छे से कर लेते हैं, है ना। क्या क्या कैंसिल हो जाएगा when you take the ratio, three R three R cancel हो जाएंगे, सही है। टेन की पावर माइनस थ्री, टेन की पावर माइनस थ्री भी कैंसिल हो जाएगा। आप चाहो तो एक बड़ा सा रूट लगा दो, बड़ा सा रूट लगा दो, थ्री आर गया है, ये सब गया है, आपके पास बचेगा सिर्फ फोर हंड्रेड बाई टू, है ना, ऊपर बचेगा सिर्फ four hundred upon two. Three R cancel, ten की पावर माइनस थ्री कैंसिल, नीचे क्या बचेगा बेटा, nine hundred by thirty two. तो एक्चुअली वो थर्टी टू ऊपर आ जाएगा, नाइन हंड्रेड नीचे चला जाएगा। अब इसको सॉल्व कर लो जो भी आपका आंसर आ रहा है, है ना। तो ये दो ज़ीरो गए, यहाँ से दो ज़ीरो चले गए, ये हो गया सिक्सटीन, है ना बेटा, सिक्सटीन बन गया। तो sixteen into four, sixty four by nine कुछ आ रहा होगा। और कैंसिल होगा क्या, देख लो, और कैंसिल वैंसिल हो रहा है तो ठीक है, otherwise this is the answer, है ना। अच्छा ये रूट हो जाएगा इसका, है ना, हाँ हाँ यार इसका तो रूट हो जाएगा, बहुत सही। तो सिक्सटी फोर का रूट हो जाएगा एट, नाइन का रूट हो जाएगा three, eight by three is the answer, सही है। कैंसिल नहीं हो रहा था बट रूट आ जाएगा इसका, है ना, डन अंडरस्टैंड, ठीक है बेटा। चलो तो, अ, डीपीपी मैं आज अपलोड कर दूंगा, है ना, link T R dot double E slash gaurav gupta आप चेक कर लेना, डीपीपी अपलोड हो जाएगा। बाकी क्लास I hope आपको बहुत पसंद आई होगी, खूब प्रैक्टिस करी है हमने। अगली क्लास में हम लोग यहीं से कंटिन्यू करेंगे, इस टॉपिक से ही कंटिन्यू करेंगे। इसके बाद अपना ना ये सब आने वाला है, ठीक है, प्रेशर वगैरह आने वाला है, pressure equation, kinetic energy equation, तो यहाँ से अपन नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे। मोस्ट प्रोबेबली अगली क्लास में पूरा थ्योरी ओवर हो जाएगा मोस्ट प्रोबेबली, लेकिन अगर हम लोग प्रैक्टिस और अच्छे से करें, पी वाई क्यू वगैरह अगर आपका सपोर्ट रहा तो एक सेशन और ले सकता हूँ मैं, बट देखते हैं, है ना, कैसा चलता है देखते हैं। बाकी बेटा सिलेबस बहुत ज़बरदस्त पेस पे चल रहा है तुम्हारा, ठीक है। भले ही अभी होली की वजह से एक दो दिन की गैप हो गई थी, लेकिन फिर भी बहुत सही पेस पे सिलेबस जा रहा है फिजिक्स का। मेरे ख्याल से आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही है, आपको टारगेट्स मिल रहे हैं, आप डीपीपी सॉल्व कर रहे हो, ब्रह्मास्त्र सीरीज में आप डीसी पांडे की बुक्स भी सॉल्व कर रहे हो। We are leaving no stone unturned. मैं अपनी तरफ से पूरी मेहनत कर रहा हूँ तुम्हारे लिए, पूरी निष्ठा और ईमानदारी के साथ। I hope आप लोग भी उतनी ही मेहनत कर रहे होगे बैकग्राउंड में, है ना, कर रहे हो ना, करना है बेटा, है ना, करना है, इस बार करके दिखाना है, फोड़ना है। कोई चांस ही मत लो प्रैक्टिस में, कोई मौका ही मत छोड़ो कि neet 2021 वाली हालत आ जाए कि सर पढ़ के तो सब गए थे बट क्वेश्चन नहीं बन रहा था।
वो नहीं होना चाहिए ना। हाँ, ये नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन लग तो रहा था सर बनेगा, बट शुरू किया बीच में अटक गए, वो नहीं होना चाहिए। और वो कब नहीं होगा? जब आप अभी से इस बात को समझ जाएंगे कि it is totally based on practice. आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे आपका नंबर उतना अच्छा आने वाला है, ठीक है। चलिए guys, three months plus one months का ऑफर है, if you want you can take it, बहुत अच्छा मौका है आपके पास, ठीक है। प्राइसेस will be hiked बेटा, ठीक है। I think तीस मार्च के बाद प्राइस हाइक होने वाला है, तो this is the right time to take the subscription, okay. Master course on ecology with Ritu ma'am, ठीक है, ये एक बैच आ रहा है ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च से, तो ये आप देख सकते हैं। अच्छा, आपको अगर सब्सक्रिप्शन को लेके कोई भी डाउट हो ना, तो मेरा एक नंबर है, वो आप लिख लो, seven eight two five eight, seven eight two five eight six zero one four zero. इसमें मेरी टीम होती है, आप इनसे बात करके कुछ भी सवाल हो पूछ सकते हो, ठीक है। Practice batch for NEET UG, अरे वाह ये भी आ गया, गुड। ट्वेंटी थर्ड मार्च से बेटा प्रैक्टिस बैच आ चुका है, है ना, यस, तो ये भी आप ज्वाइन कर सकते हो। Enthuse batch for दो हज़ार तेईस, this is also there with top faculties of Kota. Unlock the doors, है ना, आप अपना प्रोडिजी वगैरह दीजिए सब्सक्रिप्शन पे। Let's crack NEET UG subscription lite, lite पे पता है आपको क्या क्या होता है? टेस्ट सीरीज मिलती है, स्टडी मटेरियल वगैरह मिल जाता है, मॉक टेस्ट, तो यहाँ पे भी अच्छा खासा ऑफर आया हुआ है, so that also you can take. और मेरा कोड आप जी जी लाइव यूज़ कर सकते हो, ठीक है। चलिए बेटा, लव you all, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। आज का डाउट फीचर भी है, वन ऑन वन मेंटरशिप आपको मिल जाता है इन आइकॉनिक प्रोग्राम, और साथ ही साथ you get study notes delivered at your door step, ठीक है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, है ना। डीपीपी कहाँ मिलेगी भाई, ये सवाल आ ही गया। कल मैं सो रहा था, रात के तीन बजे अचानक से उठ गया मैं, घर वाले पूछा अरे क्या हुआ, मेरे बोला बच्चे पूछने डीपीपी कहाँ मिलेगी, सपने में भी नहीं छोड़ा मुझे। Link T R dot double E slash Gaurav Gupta, ये लिंक है, ठीक है। चलिए मिलते हैं, bye bye, have a nice day.